जी नमस्ते, अब ये हम हर्शद बाई मोहन बाई पटेल गाम जुन्जुआ जिल्ला और तालुका वलसाड इनके खेत में खड़े हैं इनका ये जो 70 बादतर वराइटी का ये जो गन्ना है हर्शद बाई ये जो लाम आपने रखा है रटून ये पिछले साल कौन से महिने में कटा था ये पंद्रा नवेंबर को पंद्रा नवेंबर यानि आज सब्टेबर मतलब 10 महिना भी ये लाम को हो चुका है सदरन ये लाम में अभी कितना गन्ने है वो गिनना पड़े हैं हम गिनते हैं सदरन एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ज्यारा बारा तेरा चोदा पंद्रा सोला सतरा यानि एक इसमें से सत्रा गन्ने हैं और एक गन्ने में पेर जो है सदरन अभी हम गिला हो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंद्रा सोला सतरा अठरा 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 जैसा पेर अभी है यानि दस महीने का गन्ना है लाम रटून और एक एक इसमें से जो गन्ने और पेर है इसकी संख्या भी बहुत ब कि आधियोगोगोद से लिए जिए लुट फिप्टी एट टन पर एक कर अठर अग्या अब हुप सब्ते हैं ने अभी हम देख सकते है कि पिछले साल उनोंने अप्टे है अपत्र अक्टोबर 2015 में गन्ना लगाया हुआ था तो नौवेंबर 2016 में गन्ना ये काटा तब उनको अठावन टन एक एकर में अठावन टन इतना उत्पादन मिला और जो लाम है उसको भी उन्होंने अध्य फॉस्पेट अध्य पोटेश और अध्य ग्रीन यही खाट डालके इसका प्लांटिशम रोपन हुआ तो उसमें यह लाम में भी जो हम देख सकते ग्रोब भी बहुत बढ़िया है और इसमें क्या क्या आपको नजर आया मतलब पानी की समस्या कैसे रही निंदामन निंदामन तो बैट्रा बिचिन और फॉर्टी में दो बार छाटा था था निकाल पानीत भी इसको बापन नियमित मिला था उसको कोई प्रोब्लम नहीं अच्छा एक साधर अभी पिछले ऐसन अठावन टन इतना आया था अभी यह लाम देखके कितना टन आएगा ऐसा आपका अंदजा है चालिस आएगा ऐसा बुझे लगता है चालिस पेतालिस टन यह ल बारिष में तो मेरे चालिस से एक हप्ता ही हुआ एक बारिष आपी खुली है अभी तीन महिने उख और इसमें एक आप्टा ही लगा है इसमें भी यह वाइसब्स प्लाइप घंए अब इता क्लीन हो गया भी निए एउसमें फे इसमें अभी भी है थोड़ा बत यह देखो यह देखो यह लगी है नहीं लगता था अभी इसे भी अच्छा होता अभी दो मेना मेरा रुख गया गन्ना बारेश जब गीरा था तभी वाइट फ्लाई आ गई थी अभी पंद्रा दिन हुआ और अभी कम हो गई है तो अभी धूप नि अभी ग्रीनेरी पकड़ा है लेकिन जो पहले से आप 35-35 साल से गन्ना कर रहे हैं और उसमें जो आप रासाइनिक खाट डालके यही खेती कर रहे थे तो अभी इस दो साल से आप जो यह और गनिक के ऊपर आये है तो वो खेती और यह खेती में आपको क्या फरक्त ने ज़र जब से में और गनिक चालो किया तो मेरा इल बल गया है और अभी तो दूसरा साल है तो मेरा जमीन भी अच्छी हो जाएगी जमीन में और क्या अच्छी मतलब जो बबाद केमिकल कड़क हो गई थी तबी नॉर्मल होने लगी है तबी जह से साल निकलता जाएगा तो और इसलिए मेरा थोड़ा थोड़ा एक-दो पर कम मेरा मुझे आ रिखता है तो वाइट फलाएक निसाट पहील दोगया हो था निकल गया है ताथ निकल अभी तौँमे मेरा तोड़ा एक दो पिर कम मुझे लगता है अच्छा होता है इससे भी यह जो 25 पर है और बढ़ जाते हैं बढ़ जाते हैं अब प्रिशले दो साल से यह जो हमारे आध्य फॉस्पेट आध्य पोटेश आध्य ग्रीन एक इस्तमाल कर रहे हैं एक दो साल में अपने आपकी जो व अच्छा मुझे रिजन मिला था वो मेरे खल से 50 एक इतना टांग वह गन्ना उसका 58 एकर में हो था एक एकर में और वो भी लाम रखा हूं अच्छा है और यह तीन एकर यह चासी जिर बतीस छोल लगाया है बराबाबाब दो एकर दास हजार एक लगाया है वो भी छोल भी अच्छा पांच का में कुकड़ा ला था सुकर फेकर के दियाद है वो भी मेरे पास एक एकर है तोटल मेरा दस एकर गन्ना है रूटीन और रूपान मिलके वो सब अच्छा है और यह सब पूरा का पूरा मैंने यह और गनिक खाता जो शुकर फेकर लाया वो ही डाला हूं तो पूरा का पूरा जो दस एकर है यह हर्शद भाई ने अपना यह जो आध्य फोस्पेट आध्य पोटेश और अध्य ग्रीन यह सब खाट डालके हुए उन्होंने गन्ना लगाया है करीबन हम देख सकते कि चार एकर उन्हेंने 70 बत्तर गन्ना लगाया है आठ हजार पां 30 cm 10 10 cm 9 cm एंप 10 cm एंप 10 cm एंप 10 से 11 cm इसका जाडा ही एंप घर्थ है इंट्रनोट की साइज भी आम देखेंगे तो एकडम उनिफॉरम ऐसे साइज है जिसमें 14-15 cm इतना इसका लेंद्ध है तो एकडम और ग्रीनरी भी देखेंगे हर एक पत्त्ता जो है इतना पुरा ग्रीन कलर का पड़ता है तो आपका क्या छोड लगाया था तो आपका क्या अनुभू है अनुभू में क्या है उसका थोड़ा हाइट कम है लेकिन जाड़ा ज्यादा है तो एक अभी जो है इसमें कितना उत्पादन आने के आपको शक्यता लग रहे है पचा स्टन आने के मुझे लगता है पचा स्टन एकर में आना चाहिए पचा स्टन आ सकता है यानि हम खेड़ूत में तो यह देख सकते है कि पूरा और्गेनिक पे यह गन्ना लगाया हुआ है पिछले दो साल से हर्शब भाई अपने सभी खेत में आध्य फॉस्पेट आध्य पोटेश आध्य ग्रीन यही खाट डालके खेती करते हैं और इनका जो उत्पादन है वो हर साल देरे देरे बढ़ता जा रहा है तो आपको जमीन में क्या सुधार नजर आया जमीन पहले ब जाएगा उसका जो रूट है वो जादा फेल जाएगा दूर तक जाएगा तो जहां दूर से खातर जो पड़ा हुआ है स्वेज पहले का वो सब वो इंपुट करेगा तो उत्पादन में बढ़ेगा इसा मुझे लगता है यह मैं देख सकते हैं कि यह जो खाद और गनिक ख लेकिन आज के तारिक पे अभी वो जो प्लाविंग करते हैं तो उनकी जमीन बहुत सौफ्ट हो गई है तो इनका यह जमीन में इंप्रूमेंट हो रहा है जिसके कारण अभी हम गन्नी की ग्रोध भी देख रहेगी एक बी केमिकल खातर ना ही डाय फॉस्पेट पोटेश ए तालू का जिल्लो बल्चार छे एमने बनावाई आ सेडी नी जात आठ हजार पांच छे अने एनने नौ मेना थे आछे आपणे जोईसू के नौ मेना नी अंदर तमें सेडी नी तंदुरस्ती जोईस शको छो एक, बे, त्रण, चार, पांच, छो, साथ, आठ, नव, अने दस, दस फूट निकली शे अने ये दस फूट नी अंदर जो आपणा गाठनी जुए तो एक, बे, त्रण, चार, पांच, छो, साथ, आठ, नव, दस, अग्यार, बार, तेर, चवुद, पंदर, सोल, सत्तर, अधर, ओगनिस, वीस, एकवीस, बावीस, तेवीस एक लेके एवरेग लगबग वीस की बावीस नी वच्चे हशे आपणे जो इसू के दरेग गाठ वच्चे नू अंतर आहिया जो इसू तो लगबग सत्तर सेंटीमीटर छे आढ़ार सेंटीमीटर छे आप 20 सेंटीमीटर थवा जाई छे आपण 20 नी पासे पासे छे आढ़ार सेंटीमीटर छे आढ़ार सेंटीमीटर छे आणे जो इसू तो आपणे ओगनिस सेंटीमीटर छे अन्या 70 cm जेटलों निकड़े छे आपणे जुए जेग के एवरेज 70-20 नी वच्चे निकड़े छे हुए आपणे इनी जाडाई जोई सु 16 cm छे 16 cm छे 10 cm छे आपणे जाडाई जोई सुगर फेक्टरी माथी और गेनिक खादर्जे खरूने आध्या पोटास आध्या फॉसफेट आध्या ग्रीन आध्या चार बेग आल आखेलू आणे यूरिया नाखेलू एक कर्मा चार बेग आध्या फॉसपेट आध्या पोटास आध्या ग्रीन नूँप्यों कर्यों चे आप कितने साल से इस्तिमार करते हैं अर्शा भी मैं यह अर्गनिक खाथ दो साल से यूज़ करता हूं यह खाथ से आपके जमीन में आपको क्या सुधर नेदर रहा है मेरी जमीन है पहले मैं जो प्लाविंग करता था तो बड़ा बड़ा एसा निकल था पत्थर देशा कालक एकदम तो अभी अभी है जो यह यूज़ करने लगा ओर्गनिक खातर रसानिक बंद कर दिया तो मेरे जमीन जो है वह अकनम नॉर्मल हो गई है जी जमीन कमारी पोची पोची थे के लिए रूट चेकर ने मूट ये दूर सुधी लांबेल में जाया ने बड़ो खुआ के लिए उपारी लाजे जूनों पईड़ो होई आपरो ये इने जुते हुआ के लिए नो मैने का गन्ना है और इसमें कितना उत्पादन मिलने को आपको मिल सकता है ऐसा आ मैने को नहीं की आपके लिए तेल रफे नियुक्तों मिलने के लिए वारे झुटे के लिए आसे मिलने के लिए शाथ और ने चाल ने चाल जम्या जू ने बड़ो मैने ये बीचे नों जी से अटिक है अनों बरे त्रश्चाड ब़ो खेश है एक्सोन जित्ष दून मेना आप जोई लेशो आमना के जमीन मां सु सुधार होई होशे खेडूते कईू के पहला प्लाव करता हता क्यारे एमने डेफानी करता हता जारे आजे तमें यह ती जोई शकोशो के च्वामा सा पच्छी पॉन माटी लेवा थी आप धरी आप रहे थी जोई होशे अने जिनी माटी आरे तोमने छुटी मड़े शे आने जीनी मड़े शे आपाबत अपड़ा हर्षत बाई नुकास अगर्फी शामड़ी है रसद बाई तमने अब आपाबत में क्यू लागे शे टमारो खुप खुप दनिवाद अर्षाद बाई आगड पन तमे उमनारीते सपोट करशो है अवी आसासा अवी आसास